जी नमस्कार एस के सोनी सर, और नमस्कार मेरा ऑल सब्सक्राइबर को। दोस्तों मैं एक नया वीडियो का टॉपिक लेके आया हूं जिसमें आप देख सकते हो ये एंड्रॉयड बोर्ड जो C B three three eight A forty two, और मेरे पास एक नया टूल आया है, आप देख सकते हो R T eight zero nine H I S P. ये टूल से मदद से, ये टूल के मदद से आप R T eight zero nine H से कनेक्शन करके आप कोई भी मदरबोर्ड में software, E M M C software आप रीड एंड राइट कर सकते हैं। इसका जो कनेक्शन है यहाँ पर लिखा हुआ है, आप देख सकते हो, ठीक है। और मैंने परचेस किया हूँ, ये पैकेट में आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। दूसरी बात ये है जो ये टूल को यूज़ करके आप रीड राइट कर सकते हैं, और ये जो प्रोग्रामर के साथ देता है ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैं ये टूल परचेस किया हूँ, तो इसका थ्रू रीड करूँगा सॉफ्टवेयर। तो कैसे मैं रीड करता हूँ इस वीडियो में के माध्यम से मैं फुल फुल प्रोसेस आप लोगों को दिखाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर कनेक्शन पूरा लिखा हुआ है। ये ऊपर जो G N D ground, C L K clock, C M D command, D zero, V C C and V C C Q, ठीक है। तो इस बोर्ड में मैं कनेक्शन करूंगा और कनेक्शन करके सॉफ्टवेयर रीड करूंगा। आप लोग देखिए वीडियो पूरा एंड तक, ठीक है दोस्तों। सो दोस्तों ये कनेक्शन करने से पहले सबसे पहले आपको ये जो क्रिस्टल है आपको दोनों तरफ से शॉर्ट करके ग्राउंड के साथ कनेक्शन देना पड़ेगा, नंबर वन। नंबर टू जो है आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जो इस छोटा सा एक होल है, यहाँ पर सीएमडी का कनेक्शन होगा, कमांड का। दूसरी बात यह है जो यहाँ पर एक टेस्ट पॉइंट है, तो यहाँ पर सीएल के कनेक्शन होगा क्लॉक का। तीसरी बात यह है जो यहाँ पर बाईस ओम्स का एक रेजिस्टेंस है, यहाँ पर डी जीरो का कनेक्शन होगा इस बोर्ड में। तो मैं स्टेप बाय स्टेप कनेक्शन कर लेता हूँ, फिर मैं आगे जाता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्रिस्टल को ग्राउंड कर लेता हूँ एक वायर से।
दोस्तों मैंने क्रिस्टल को ग्राउंड के साथ शॉर्ट कर दिए, कर चुका हूँ। अभी मैं इसको जो चारों वायर है आप लोगों को इस चारों वायर सिर्फ कनेक्शन करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो ये जो काला वाला वायर है ब्लैक कलर का, ये मैं ग्राउंड के साथ कनेक्शन कर लूँगा। ये मैंने ग्राउंड दे दिया। जो दूसरी आता है जो सी एल के, यहाँ पर आप लोगों को दिखाई दे रहा है जो सी एल के के कनेक्शन यहाँ पर होगा, मैंने बताया पहले जो इस टेस्ट पॉइंट में, तो मैं ये टेस्ट पॉइंट में कनेक्शन करूँगा सी एल के। ये आपको बहुत ही केयरफुली से कनेक्शन करना पड़ेगा, नहीं तो ये एरर रीड करने का टाइम आपको एरर दे देगा, ठीक है। तो ये दूसरा हो गया। फिर बारी आता है सी एम डी, जो यहाँ पर आपको टेस्ट पॉइंट नज़र आ रहा है, तो इस टेस्ट पॉइंट में आपको सी एम डी का कनेक्शन करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर सी एम डी का कनेक्शन कर दिया। और फिर बारी आता है यहाँ पर डी जीरो का कनेक्शन। तो मैंने पहले बताया जो यहाँ पर 22 ओम्स का जो रजिस्टर है, आपको सिर्फ यहाँ पर आपको कनेक्शन करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर कनेक्शन कर लेता हूँ। वीडियो थोड़ा लंबा होगा लेकिन आप लोग देखिएगा, आपका फ्यूचर में काम आएगा। तो मैंने यहाँ पर सोल्डरिंग कर दिया, कनेक्शन हो गया। अभी मैं RT809H का जो प्रोग्रामर है मैं यहाँ पर कनेक्शन दे चुका हूँ, ठीक है। सो दोस्तों मैं अभी इस मदरबोर्ड को पावर दे दूंगा। तो मैंने पावर केबल लगा दिया है और मैं पावर दे दूंगा अभी इसको। ये बोर्ड को मैं पावर दे दिया और कनेक्शन भी हो चुका है। और मैं अभी RT809H का जो प्रिंटर केबल है मैं लैपटॉप के साथ कनेक्शन करूंगा। तो मैं लैपटॉप में जाता हूँ। ये मैंने केबल लगा दिया है और मैं RT809H का जो प्रोग्रामर का जो सेटअप है ये मैं सबसे पहले ओपन कर लेता हूँ।
ये विंडो ओपन हो चुका है और आपको जाना है स्मार्ट आइडेंटिटी, तो मैं यहाँ पर इंटर करूँगा और E M M C I S P में आपको जाना है, तो यहाँ पर मैं ओके कर दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट आपको जाना पड़ेगा सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद ये 1.8 और ये जो है देख सकते हो ये टिक कर कर रखा हुआ है boot one, boot two, R, R P M B, E X T, C X D. ये सभी फाइल आप एक साथ रीड कर सकते हैं और आप, आपका हिसाब से आप बूट वन, बूट टू भी एक एक करके भी रीड कर सकते हैं। तो मैं चारों फाइल सिलेक्ट कर चुका हूं, मैं चारों फाइल को एक साथ रीड करूंगा, ठीक है। अभी मैं रीड, रीड में इंटर किया और ये आ चुका है और मैं इस फाइल को नाम दे दूंगा। तो मैं एक फोल्डर बना लेता हूं। बोर्ड का नंबर हो गया CV338H-A42, ठीक है। और मैं अभी यहाँ पर ओपन एंड सेव, आप देख सकते हो ये फाइल रीड हो रहा है, ये रीड हो गया है। आप ये कौन सा कौन सा फाइल रीड हुआ है ये आप देख सकते हो। E X T C X D read successful, boot one read successful, boot two read successful, file save, R P M B read successful, file save. तो ये चारों फाइल अभी रीड हो चुका है, ठीक है। और ये फाइल सेव भी हो चुका है। और नेक्स्ट मैं जाऊंगा, फिर मैं ये सभी को अनटिक कर देता हूँ और यूज़र जो फाइल है मैं इसको टिक कर देता हूँ और फिर ओके, ठीक है, और फिर रीड, ये आ गया और मैं सेव कर लूँगा यहाँ पर। ये जो यूज़र डेटा है, यूज़र फाइल है, ये लार्ज कैपेसिटी है, ठीक है। ये तकरीबन 40 से 50 मिनट समय लेता है। तो रीड का जो प्रोसेस है मैं अभी आप लोगों को दिखाऊंगा। जो आप लोग प्रोग्रामर में देखिए लाइट इंडिकेटर लाइट ब्लिंक कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पर लैपटॉप में देखिए अभी ये 1% आ चुका है।
ये धीरे धीरे रीड होगा आहिस्ता आहिस्ता। तो मैं इस जगह में आपको स्किप करके करके दिखाऊंगा वीडियो को, आप लोग पूरा एंड तक वीडियो देखिएगा तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा। और मैं दोस्तों एक गुड इन्फॉर्मेशन दे दूं, जो टाटा जमशेदपुर में S K Soni sir India number one trainer Jamshedpur में आ रहा है। जमशेदपुर में LED LCD का बिग सेमिनार होने वाला है मार्च महीने में थ्री फोर फाइव इस डेट में। यहाँ पर सीट बुकिंग चल रहा है, आप लोगों को दिखाई दे रहा है स्क्रीन में नंबर, इस नंबर पे कांटेक्ट कीजिए और आपका सीट बुकिंग करा लीजिए। सीट बुकिंग अभी भी चालू है, सीट बुकिंग हो रहा है और ज़्यादा समय नहीं है दोस्तों। इस ट्रेनिंग में आप लोग शामिल हो जाइए। यहाँ पर स्पेशल आपको ट्रेनिंग मिलेगा, स्पेशल ट्रेनिंग होने वाला है यहाँ पर, ठीक है दोस्तों। तो मैं ये जो रीड का प्रोसेस है ये अभी फोर परसेंट हुआ है, तो वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो, मैं आपको स्किप करके करके पूरा रीड का प्रोसेस मैं दिखाऊंगा, ठीक है दोस्तों। सो फ्रेंड्स, अभी देख सकते हो आप ये रीड का प्रोसेस अभी भी चालू है और कितना परसेंट हुआ है आप देख सकते हैं, ये 22 परसेंटेज हुआ है अभी। ये जो फाइल है ये लार्ज कैपेसिटी फाइल है। इतने में आप लोगों को मैंने बताया था जो इसने 40 से 50 मिनट समय लेता है, ठीक है। तो दोस्तों मैं थोड़ा पॉज करके करके दिखाऊंगा क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो, तो आप लोग आगे वीडियो देखिएगा, मैं पूरा एंड तक आप लोगों को रीड का प्रोसेस दिखाऊंगा। सो फ्रेंड्स, अब आप दोस्तों जो R T eight zero nine H का जो प्रोग्रामर का साथ ये केबल देता है, ये आप देख सकते हो। इस केबल के माध्यम से भी आप सॉफ्टवेयर रीड एंड राइट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने अभी मार्केट में अभी लॉन्च हुआ है जो ये टूल मैं परचेस किया हूँ, आप देख सकते हो। ये टूल्स के मदद से मैं ई एम एम सी सॉफ्टवेयर को रीड एंड राइट भी कर सकती हूँ, ठीक है। इसमें मैंने ये फर्स्ट टाइम यूज़ किया है और मैंने सोचा जो आप लोगों का साथ शेयर करूँ। और आप लोग देख सकते हो ये अभी भी सॉफ्टवेयर का रीड प्रोसेस चालू है और कितना परसेंटेज हुआ है ये भी हम लोग देख लेंगे। ये 54 परसेंटेज वो अभी हुआ है। तो टाटा जमशेदपुर झारखंड में यहाँ पर एसके सोनी सर आ रहा है स्पेशल ट्रेनिंग देने के लिए आप लोगों को। जल्दी से जल्दी आप लोग सीट बुकिंग करा लीजिए, अभी सीट बुकिंग चल रहा है यहाँ पर दोस्तों। यहाँ पर LED LCD का स्पेशल ट्रेनिंग होने वाला है।
जी दोस्तों, ये वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है, ये तकरीबन बहुत ही टाइम लेगा अभी, तो मैं वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगे। थैंक यू मेरा वीडियो वॉच करने के लिए। आज के लिए इतना ही। मिस।